तो भाई क्या सीन है फिर आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि वो कौन सी ऐसी टॉप फाइव टिप्स हैं जो आप फोटो खींचते हुए अप्लाई कर सकते हो, जिससे आप अपने मिड रेंज एंड्रॉइड फोन से भी एकदम डीएसएलआर टाइप फोटो खींच सकोगे। ये टिप्स पहले मेरे को भी बिल्कुल नहीं पता थी, ये मैंने धीरे धीरे करके सीखी है, लेकिन अब जब मुझे पता चल गई है तो मैं नूब से एकदम प्रो फोटो नहीं, चलो प्रो फोटोग्राफर तो मैं नहीं बनाऊँ, लेकिन काफ़ी अच्छी खासी फोटो खींच लेता हूं मैं। और आज के टेस्टिंग के लिए हम यूज़ करेंगे ये चार साल पुराना रेडमी का नोट 8 प्रो, ये पंद्रह हज़ार रुपये का है। तो अगर मैं इस फोन से बढ़िया फोटोज खींच सकता हूं तो आप भी खींच सकते हो। शुरुआत करते हैं पहले टिप से। तो आपको कभी भी लाइट के अगेंस्ट फोटोज नहीं खींचनी, हमेशा लाइट जिस तरफ जा रही है ना वहां पे फोटोज खींचनी है। बताता हूं मैं क्या कह रहा हूं। जैसे इस फोटो के अंदर जो सनलाइट है वो डायरेक्ट मेरे कैमरा के सेंसर के तरफ आ रही थी, तो आप देखोगे जो मेरा iPhone 13 है, जो सब्जेक्ट है हमारा इस फोटो के अंदर, उसके ऊपर डिटेल्स उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं आई है, क्योंकि हमारा जो फोन का कैमरा सेंसर होता है ना वो बहुत ज़्यादा छोटा होता है। तो जो हमारा फोन का कैमरा सेंसर होता है ना उसके ऊपर जब डायरेक्ट लाइट पड़ती है तो वो थोड़ा कंफ्यूज सा हो जाता है कि भाई बैकग्राउंड को ब्राइट रखना है या फिर जो हमारा सब्जेक्ट है, जैसे इस फोटो के अंदर आईफोन हमारा सब्जेक्ट है, उसके ऊपर ढंग से डिटेल रखनी है, तो वो थोड़ा कंफ्यूज सा हो जाता है और दोनों में से एक भी काम ढंग से नहीं कर पाता। तो अगर आपको अपने एंड्रॉइड फोन से ही एकदम बढ़िया वाली फोटोज लेनी है ना, तो हमेशा आपको अपना फोन वहां पे पकड़ना है कि लाइट आपके पीछे से आ रही हो, आपके सब्जेक्ट की तरफ। जैसे इस फोटो के अंदर आप देखोगे सेम फोन है, सेम सब्जेक्ट है, सेम लाइटिंग है, लेकिन सिर्फ मैंने लाइट की डायरेक्शन बदल दी तो एक पंद्रह हजार के एंड्रॉइड फोन से भी कितनी ज्यादा बढ़िया फोटो आई है। और भाई बहुत सारे लोगों को ये गलत फहमी होती है कि एक ब्राइट फोटो एक बहुत ही बढ़िया फोटो मानी जाती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। कुछ केसेस में थोड़ी सी आप डार्क करके थोड़ा सा एक्सपोजर कम करके फोटो लोगे ना तो वो एकदम बेस्ट निकल के आती है। इस चीज के बारे में थोड़ा आगे बात करेंगे। अभी आते हैं दूसरी टिप के ऊपर, ऑड रूल। मान लो आप किसी बगीचे यानी गार्डन के अंदर खड़े हुए हो और आपको चुल मची कि आपको किसी फ्लावर वगैरह की फोटो लेनी है। अब वो फ्लावर की फोटो एकदम बेस्ट पता कब आएगी, जब जो नंबर ऑफ फ्लावर्स हैं उस फोटो के अंदर वो या तो एक हो या तीन या पांच या फिर सात के बाद कोई फर्क नहीं पड़ता, फिर वो गुच्छा ही हो जाता है, वो एक बुके कहते हैं उसको। तो ट्राई करो अगर आप किसी फूल वगैरह की फोटो ले रहे हो तो या तो फोटो के अंदर एक फूल हो या फिर तीन या फिर पांच, दो फूल, चार फूल, छह फूल, नॉट ब्यूटीफुल. और जो ब्राइटनेस वाली बात मैंने अभी अभी बोली थी ना, उसका मतलब ये है कि आप मान लो किसी फूल वगैरह की फोटो खींच रहे हो, आपने उसके ऊपर फोकस करा ना, तो जो आपने टैप करके फोकस करा है ना, वहां पे एक ऊपर और नीचे वाला हल्का सा एक छोटा सा स्लाइडर बना आ जाता है। उस स्लाइडर को अगर आप थोड़ा सा नीचे कर दोगे ना दो तीन पॉइंट, तो जो एनवायरनमेंट है उसमें लाइट थोड़ी सी कम हो जाएगी और एक जो ओवरऑल मूड होता है ना फोटो का वो बहुत ज्यादा इंप्रूव हो जाता है, रादर दैन कि भाई आप ब्राइट ही ब्राइट करते रहो, फिर ना फूल अच्छे से दिख रहा है ना बैकग्राउंड अच्छे से दिख रहा है, एक मजा सा नहीं आता। थोड़ा सा एक्सपोजर डाउन करोगे आप खुद ही समझ जाओगे कि भाई फोटो कितनी ज्यादा बेटर आ रही है। वैसे अब ऑड इवन की बात हो ही रही है तो हम सबको पता है कि वन, थ्री और फाइव ऑड नंबर्स होते हैं और टू, फोर, सिक्स वगैरह इवन नंबर्स होते हैं। लेकिन मेरा कमेंट करके बताना कि जीरो क्या होता है, ऑड नंबर या इवन नंबर। मैं भी तो देखूं कितने पढ़े लिखे लोग हैं पंद्रह हजार लोगों में से। तीसरी ट्रिक यूज करने के लिए आपको अपने मोबाइल फोन के कैमरा के अंदर ग्रिड ऑन करनी पड़ेगी, क्योंकि होता क्या है ना, मान लो आप फिर से किसी फ्लावर की फोटो ले रहे हो, आपको बहुत ज्यादा पसंद है बगीचों में फोटो लेना, तो हम जनरली जो फ्लावर की फोटो ले रहे हैं उसको हमेशा बीच में रखते हैं, दोनों ग्रिड लाइन्स के बीच में। अब वो हर बार अच्छा नहीं लगता, नंबर वन, क्योंकि वो बहुत ज्यादा कॉमन शॉट है, और नंबर टू, कुछ डिफरेंट होना चाहिए ना भाई। तो इसलिए अपने सब्जेक्ट को बीच में ना रख के या तो लेफ्ट वाली ग्रिड लाइन या फिर राइट वाली ग्रिड लाइन के ऊपर रखो, उससे थोड़ी सी डिफरेंट फोटो आती है, मजा आता है देखने में। अब इस टिप को अप्लाई करने के भी दो तरीके हैं, या तो आप फोटो लेते टाइम इस टिप को अप्लाई करो, लेकिन वो थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि हम लोगों के हाथ वगैरह हिलते रहते हैं काफी ज्यादा। लेकिन बेस्ट तरीका क्या है जो मैं भी अप्लाई करता हूँ जब भी फोटोज वगैरह लेता हूँ मैं फूल पत्तों की, आप बिल्कुल नॉर्मल फोटो लो, लेकिन बाद में गैलरी के अंदर जाके जब आप वो फोटो खोलोगे तो उसको क्रॉप कर दो। अब क्रॉप करते टाइम ना हम सबके फोन में वो ग्रिड बनी हुई आती है, तो उस टाइम बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है उस फोटो को रूल ऑफ थर्ड से अलाइन करवाना। कोई डरने वाली बात नहीं है, ये जो मैंने अभी आपको चीज़ बताई ना बेसिक सी, इसको रूल ऑफ थर्ड्स कहते हैं। चौथी टिप है जो आपको बहुत ही ज़्यादा कम लोग बताएंगे, वो है कि रॉ फोटोज खींचना शुरू करो। अब रॉ फोटोज क्या होती है, जो भी आप अपने फोन का जो डिफॉल्ट कैमरा ऐप होता है उससे रॉ फोटोज नहीं आती। रॉ फोटोज खींचने के लिए आपको बहुत सारे ऐप्स मिल जाएंगे, एंड्रॉइड फोन में भी और आईफोन में भी। बहुत सारे फ्री ऐप्स भी हैं और कुछ कुछ पेड ऐप्स भी हैं, लेकिन हम लोगों को पेड ऐप्स की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, हमें आते आते फोटो लेनी है भाई, कोई शादी के कॉन्ट्रैक्ट नहीं लेने हमने। तो जो ऐप मैं खुद भी यूज करता हूं और मैं आपको भी रिकमेंड करूंगा वो है अडोबी का लाइटरूम ऐप। बिल्कुल फ्री ऐप है भाई, और ये बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है ऑब्वियसली। तो रॉ फोटोज खींचने का सबसे पहला फायदा जो आपको होगा वो है कि भाई आपकी फोटो के अंदर जो डिटेल्स हैं वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएंगी, क्योंकि उसका सबसे बड़ा फैक्टर है कि रॉ, रॉ मतलब कच्चा। जब भी आप रॉ फोटो खींचोगे तो आपका फोन उस फोटो को एकदम मिनिमम प्रोसेस करेगा और कंप्रेस भी बिल्कुल भी नहीं होती रॉ फोटोज। और रॉ फोटोज के अंदर डिटेल्स बहुत ज़्यादा इसलिए आती हैं क्योंकि एक नॉर्मल फोटो के कंपेरिजन में रॉ फोटोज का जो फाइल साइज होता है ना वो बहुत ज़्यादा होता है। और रॉ फोटो जब आप पहली बार खींचोगे ना तो आपको खींचने के बाद लगेगा कि भाई ये क्या फीके फीके से कलर आ रहे हैं इसके अंदर, क्योंकि आपका फोन उसको बिल्कुल भी प्रोसेस नहीं करेगा। जो सारे कलर उसके अंदर भरने होंगे वो आपका काम है। अगर आपको एकदम बेसिक एडिटिंग भी आती है ना तो आप रॉ फोटोज खींच के कमाल कर सकते हो। और रॉ फोटोज का सबसे बड़ा फायदा यही है कि आप उसके अंदर एडिटिंग एकदम नेक्स्ट लेवल कर सकते हो। तो भाई रॉ फोटोज पता है खींचना कैसा होता है? जो बचपन में हमारी वो पेंटिंग वाली बुक्स नहीं आती थी जिसके अंदर सिर्फ ड्रॉइंग ड्रॉइंग बनी होती थी, लेकिन उसके अंदर कलर खुद फिल करने होते थे। बस यहाँ पे वही है कि आपको एक ड्रॉइंग बुक मिल जाएगी जिसके अंदर थोड़े से फेंट, थोड़े से फीके फीके से कलर्स होंगे, आपको थोड़ा सा सैचुरेशन और हाईलाइट शेडोज वगैरह के साथ प्ले करना है और आप बहुत ही बढ़िया पेंटिंग यानी फोटो बना दोगे। अगली टिप है एस्पेक्ट रेशियोज के बारे में। जो हम सबके फोन्स है ना वो by default four is to three aspect ratio के अंदर फोटो खींचते हैं, लेकिन अगर आपको वो फोटो Instagram पे पोस्ट करनी है तो वो वन इस टू वन में पोस्ट होगी, या फिर अगर आपको Instagram पे स्टोरी डालनी है तो वो नाइन इस टू सिक्सटीन के अंदर पोस्ट होती है। तो मान लो आप कहीं कैफे वगैरह में गए हुए हो और आपने एक पिज्जा की फोटो खींची एकदम ऊपर से, और पिज्जा एकदम सेंटर में पड़ा हुआ है, लेकिन उसके लेफ्ट साइड में गार्लिक ब्रेड रखी हुई है और राइट साइड में फ्रेंच फ्राइज रखे हुए हैं। तो जब आप अपने smartphone से उस पिज्जा की फोटो खींचोगे ना फोर इस टू थ्री के अंदर, तो आपको उस टाइम तो वो फोटो बहुत ज्यादा बढ़िया लगेगी कि भाई पिज्जा भी आ गया, गार्लिक ब्रेड भी आ गई, फ्रेंच फ्राइज भी आ गए। लेकिन जब आप उस सेम फोटो को Instagram पे अपलोड करने जाओगे ना भाई, तो आपको पता चलेगा कि भाई साइड के गार्लिक ब्रेड और फ्राइज तो कट ही गए, अब जो हमने चार सौ रुपये एक्स्ट्रा खर्च किए थे ये दोनों चीजें मंगाने में वो तो वेस्ट ही हो गए। तो भाई ऐसे केस में ना अब तीन चीजें हो सकती हैं, या तो आप Instagram पे वही फोटो पोस्ट कर दो बिना फ्रेंच फ्राइज और गार्लिक ब्रेड दिखाते हुए, लेकिन वो काम तो हम करने वाले हैं नहीं। दूसरी चीज जो आप कर सकते हो वो है कि आप फोटो खींचते टाइम ही आप देखो कि अगर आपको ये फोटो Instagram पे डालनी है तो आप उसको खींचो ही नाइन इस टू के अंदर। सभी smartphones का जो डिफॉल्ट कैमरा ऐप होता है ना, उन सबके अंदर फीचर होता है कि आप उस फोर इस टू थ्री के एस्पेक्ट रेशियो को या तो नाइन इस टू सिक्सटीन के अंदर चेंज कर दो या फिर वन इस टू वन एकदम स्क्वायर का भी ऑप्शन होता है। लेकिन अब अगर आपने ये गलती कर दी है फोर इस टू थ्री के अंदर फोटो खींचने की, तो अब उस गलती का भरपाई अगर आपको करनी है तो बहुत सारे ऐप्स आते हैं जैसे कि स्क्वायर फिट, जिसके अंदर आप फोटो का एस्पेक्ट रेशियो चेंज कर सकते हो उसमें एक बॉर्डर डाल के। इस चीज के भी दो फायदे होंगे। सबसे पहला कि जो आपने फोटो खींची है उसका एस्पेक्ट रेशियो तो चेंज हो ही जाएगा, लेकिन दूसरा फायदा जो आप बॉर्डर डालोगे ना तो Instagram पे थोड़ा सा आपको लोग अब एस्थेटिक समझेंगे कि भाई ये तो बहुत ध्यान देता है अपने फोटोज वगैरह पे, इसको जरा डीएम करके तारीफ कर देते हैं। बढ़िया फोटो खींचने के बहुत सारे फायदे होते हैं भाई, बता रहा हूं मैं। तो यहां तक तो आपकी पांच टिप्स हो चुकी हैं, लेकिन अब मैं आपको एक और टिप देना चाहता हूं कि भाई बेसिक एडिटिंग सीख लो कि फोटो को एडिट कैसे किया जाता है। बहुत सारे लोगों को ना डर लगता है कि भाई सैचुरेशन, हाईलाइट्स, शेडोज, विनेट, इन सब चीजों को हम अगर ऊपर नीचे करेंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा, फोटो एकदम खराब हो जाएगी। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता भाई। दो तीन फोटो एडिट करोगे आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि भाई बेसिक एडिटिंग कैसे होती है। कोई बहुत मुश्किल चीज नहीं है, बहुत ही बेसिक सी चीज है। मैंने आपको इस वीडियो के अंदर पांच टिप्स बताने का वादा किया था, लेकिन मैंने छह बताई है प्लस वन। तो अब आप भी उस सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके हमारे सब्सक्राइबर काउंट के अंदर प्लस वन कर दो और हम आपसे मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो के अंदर।